बहना ने भाई की कलाई पर प्यार बांधा है, प्यार के दो तार से संसार बांधा है। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त डॉक्टर वाई राखी। आप सभी को Raksha Bandhan की हार्दिक शुभकामनाएं। ये त्योहार भाई बहनों का त्योहार है। एक्चुअली ये त्योहार संबंधों को और मजबूती से समझने का त्योहार है। देखिए, मुहूर्त कोई भी हो, आप 30 तारीख को राखी बना रहे हैं कि आप 31 तारीख को राखी बना रहे हैं, पर भावनाओं के साथ राखी बनाएं, भाई के लिए खूबसूरत सी थाली सजाएं और एक कलश में, एक लोटे में उसके लिए पानी जरूर रखें, क्योंकि हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि जब तक पानी नहीं होता कोई भी काम पूरी नहीं, कोई भी काम पूरा नहीं होता। ये प्यारी सी रख, राखी, ये Raksha Bandhan का जो त्योहार है, ये बहुत ही खूबसूरत है। जब भी आप अपने भाई को राखी बांधें तो आपका मुंह और भाई का मुंह, खासकर भाई का मुंह तो पूरब की तरफ जरूर होना चाहिए। अगर भाई का मुंह पूरब की तरफ है तो आपका पश्चिम की तरफ ही होगा। लेकिन अगर आप नौ बज के पांच मिनट रात्रि में भाई को राखी बांध रहे हैं तो आप दोनों छत पर जाकर, बालकनी में जाकर चंद्रमा की रोशनी में राखी का, Raksha Bandhan का एक खूबसूरत सा त्योहार मनाएं। चंदा मामा को अपने इस त्योहार का गवाह रखें और इस तरह से दीपक जलाएं। भाई के लिए रोली और चावल जरूर रखें, कुछ मिष्ठान रखें, थोड़ा सा जल जरूर रखें, भाई की नजर उतारें। बहन को अपने भाई की थाली में, पूजा की थाली में एक रुपए का शगुन का सिक्का भी जरूर रखना चाहिए। पहले जमाने में सवा रुपया रखा जाता था। और भाई को राखी बांध के उसके ऊपर पानी का थोड़ा छींटा जरूर दें, उसे जल पिलाएं, भाई आपको जल पिलाएं, ताकि भावनात्मक रूप से, इमोशनल रूप से आप एक दूसरे के साथ जुड़े रहें। बहुत खूबसूरत त्योहार है ये। किसी कारण आप अपने भाई से नाराज हैं ना, तो नाराजगी मना लीजिए। देखिए, ये खूबसूरत सी राखी मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ। इस पर कृष्ण जी का ये खूबसूरत सा मोर पंख बना हुआ है। मोर पंख जो हमें हर बला अला से बचाता है, और ये हरे रंग का धागा ये बताता है कि विक्रम संवत 2080 का जो इस बार राजा है वो बुध है, और बुधवार आज का भी दिन है, बुधवार का दिन है, मतलब Raksha Bandhan बुधवार बृहस्पतिवार दो दिन मनाया जा रहा है। तो अगर आपका भाई आपसे बहुत प्यार करता है तो ये Raksha Bandhan के त्योहार पर एक बार भाई को अपने घर बुलाएं, अगली राखी पर आप उसके घर जाएं। मतलब बहन का भाई के घर आना भी जरूरत है, जरूरी है अगर आप शादीशुदा हैं, और बहन का भाई के घर आना भी बहुत जरूरी है। दोनों एक दूसरे के घर में अदला बदली जरूर करें। लेकिन आप दोनों अभी पढ़ते हैं, स्टूडेंट हैं और एक ही घर में रहते हैं, तो एक साथ इस Raksha Bandhan के त्योहार को जब मनाएं तो परिवार को साथ लेकर, मम्मी पापा, आप, भाई, दादा दादी, जो जो घर में है सब साथ में बैठे, बड़ों का आशीर्वाद लें। और अगर आप अपने भाई के घर जा रही हैं राखी बांधने तो अपनी भाभी के लिए भी राखी जरूर लेके जाएं। जी हाँ, कहते हैं आपका मायका आपकी भाभी से होता है, तो भाभी को हमेशा लाल रंग की राखी बांधें। आप दोनों के रिश्तों में एक मजबूती हमेशा बनी रहेगी। आप अपने भाई के लिए राखी ले चुकी हैं, मुझे पता है। अब वो आपने लाल रंग की ली, हरे रंग की ली, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। भावनाओं के साथ जाइए, भाई की आरती जरूर उतारें, उसे जरूर प्यारा प्यारा सा इस उंगली से कुमकुम लगाएं, उसके बाद उसे टीका जरूर लगाएं और उसके बाद उसे थोड़े से अक्षत चावल भाई के सर पर जरूर डालें। कहते हैं ऐसा करने से भाई किसी भी अला बला से बचता है। और भाई की नजर उतारें बड़े भाव के साथ। फिर भाई को कुछ मीठा अपने हाथ से जरूर खिलाएं और भाई के हाथ से भी मीठा खाना बिल्कुल ना भूलें आप। ये त्योहार खूबसूरत सा त्योहार है। देखिए आज लड़कियां लड़कों से किसी तरह कम नहीं है। जब भाई आपको तोहफा दे तो आप भी भाई के लिए तोहफे में जरूर कुछ लेके जाएं। पहले जमाने के लोग कहते थे कि जब आप जाओ Raksha Bandhan के इस त्योहार के लिए तो हमेशा एक बात का ध्यान रखो कि बहन एक रात अपने भाई के घर पे जरूर रुके। नॉर्मली अब ऐसा नहीं हो पाता, लेकिन आप एक रात ना रुक सकें तो चंद कुछ देर अपने भाई के साथ घर पे जरूर रुकें। पुरानी बचपन की बातें याद करें, एल्बम देखें, उसको उसकी बातें याद दिलाएं। भाई का समय बहुत अच्छा चल रहा है तो उसका समय और भी बहुत अच्छा चले, ऐसी ईश्वर से कामना करें। आज के दिन अपने भाई को अपने हाथ से बनाकर जरूर कुछ खिलाएं, घर से बनाकर ले जाएं या मायके जाके बनाकर खिलाएं, या फिर आपके भाई का वक्त बुरा चल रहा है तो उसके सर पर हाथ रखकर, चाहे आप छोटी हैं या बड़ी हैं, लेकिन इस साल का राजा बुध है और बुध जो होता है कारक होता है बहनों का। कहते हैं जिसकी बहन खुश उसका संसार में सब कुछ खुश, और जिसकी बहन परेशान उसका सब कुछ परेशान। तो अगर आप समस्त देवी देवताओं को खुश करना चाहते हैं तो बेटी बहन इस बार जब आपके घर आए दिल खोल के उसका स्वागत करें। बचपन में उसे खाने की जो चीजें पसंद थी वो खाने की चीजें उसे जरूर दें और उसके हाथ से राखी बंधवा कर उसको आशीर्वाद जरूर दें। दोनों भाई बहन गले लगे, एक दूसरे को प्यार संभावना के साथ, इज्जत के साथ एक, एक दूसरे को क्वालिटी टाइम दें। अपने माता पिता के पैर छुएं, माता पिता को आ, से आशीर्वाद लें और उनका धन्यवाद करें। बहुत खूबसूरत त्योहार है ये Raksha Bandhan का। और आपको क्या लगता है कि राखी बांधने से क्या भाई बहन की रक्षा करता है? जो बहनें अपने भाई के हाथ में राखी बांधती है ना, वो सही मानों में अपने परिवार की रक्षा करती हैं, अपने भाई की रक्षा करती हैं, अपने भाभी के सुहाग की रक्षा करती हैं। तो अगर आप भाभी हैं ना और नंद इस बार आपके यहाँ घर आ रही है तो अच्छा सा खाना उसके लिए बनाइए। अपने पतिदेव को बोलिए पूरा क्वालिटी टाइम उसे दे। भद्रा को लेकर मन में कोई भी बात है तो जिस तरह से हम करवा चौथ रात में बनाते हैं, हम दीपावली रात में बनाते हैं और हम आ, अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे ऐसे त्यौहार हैं जिनको, जो फेस्टिवल हमारे देश के बड़े बड़े फेस्टिवल हैं जिन्हें हम रात में ही मनाते हैं।
तो इस बार कुछ ऐसा सहयोग बन रहा है कि नौ बज के पांच मिनट से लेके सुबह इकतीस तारीख सात बज के पांच मिनट तक भाई को राखी बांध सकते हैं। बहुत से लोग कल पूरा दिन भाई को राखी बांधने वाले हैं। उदया तिथि से देखा जाए तो कल पूरा दिन पूर्णिमा है, क्योंकि आज तो अगर बुधवार की बात की जाए तो पूर्णिमा दस बजे से शुरू हो रही है सुबह चवालीस मिनट से लेकर। तो कोई बात नहीं, आप जब भी अपने भाई को राखी बांध रहे हैं, आप में वो एहसास भगवान का लिए, अपने भाई के लिए प्यार, अपनापन होना चाहिए। और चलिए बात करते हैं उनकी जिनका भाई दूर है, तो बिल्कुल ऐसा ही वीडियो कॉल पर करिए, अपने भाई को वीडियो कॉल पर देखिए, उसकी आरती उतारिए और कुछ अक्षत उसकी तरफ जरूर दिखाइए और कैमरे की तरफ तिलक करते हुए उसकी ओर तिलक फेंकिए और Raksha Bandhan का ये त्योहार मनाते हुए अपने भाई को कहिए हाथ में अपनी कलाई को आगे करे और जब भाई आगे करे तो इस तरह से राखी के Raksha Bandhan के इस त्योहार को बांध दीजिए अपने ही हाथ में और उसके बाद आप इसे किसी भी भगवान के पास या फिर उसकी तस्वीर के पास रख दीजिए। आपने भाई को अगर ऑनलाइन राखी भेज दी है तो भी ये काम जरूर कीजिए, आपके मन को बड़ा सुकून मिलेगा। और ये खूबसूरत सा त्योहार है Raksha Bandhan, भगवान आपको आपके भाई को लंबी उम्र दे, आप लोगों के रिश्तों में एहसास रहे, अपनापन रहे, अंडरस्टैंडिंग रहे और कभी किसी चीज की प्रॉब्लम ना हो। आप बहनों को कोई भी तोहफा दे सकते हैं, पर कोशिश कीजिए बहनों को चप्पलें गिफ्ट में ना दें, बहनें भाइयों को चप्पलें गिफ्ट में ना दें, काले और नीले रंग के कपड़े गिफ्ट में ना दें, तो बहुत उत्तम रहेगा। और भाइयों से भी कहूंगी, जब बहन आपको राखी बांधती है तो आप भी अपनी बहन को तिलक जरूर करें, उसे खुश रहने का आशीर्वाद दें। वो अगर पढ़ाई कर रही है तो पढ़ाई में बहुत आगे जाए। तो दोनों एक दूसरे की आंखों में एक दूसरे के प्रति रिस्पेक्ट देखें and whatever you are, मतलब आज आप दोनों जो भाई बहन है, इसका क्रेडिट मम्मी पापा को जाता है, तो मम्मी पापा के पैर छू के उनको मीठा खिलाकर आप अपने इन रिश्तों को जरूर सुधारें। अब बात उनकी जिनके रिश्ते खराब हो चुके हैं। अगर आपके भाई से आपने जो है कोविड के बाद या किसी रीजन से राखी बांधना छोड़ दिया है, लेकिन ऑब्वियसली हम कितना भी रिश्तों को छोड़ दें, हमें जब Raksha Bandhan का त्योहार आता है, सभी बहनें राखी बांधने के लिए जा रही होती है तो सड़कों पर जगह जगह पे राखी मिल रही होती है, टीवी के माध्यम से हमें राखी का त्योहार दिख रहा होता है, तो हमें अपने घर की याद आती है। मैं राखी आपसे ये कहूंगी, ईगो किसी काम नहीं आती है, वो आपका भाई है, खून का रिश्ता है, रिश्तों में थोड़ी सी अगर गड़बड़ इधर उधर हो गई है तो ईगो को साइड में रखकर या तो आप कॉल कर लीजिए, या अगर उनका कॉल आता है तो उनका स्वागत अभिनंदन कर लीजिए, उन्हें अपने घर बुला लीजिए, या आपको उनके घर जाने में प्रॉब्लम है, उनको अपने घर बुलाने में प्रॉब्लम है, तो दोनों भाई बहन बीच में कहीं मिल सकते हैं। लेकिन Raksha Bandhan का त्योहार कभी मत छोड़िए। जिंदगी बहुत खूबसूरत है और आपकी बहन आपको राखी बांधने के लिए आपका इंतजार कर रही होगी, आपका भाई आपके फोन का इंतजार कर रहा होगा, तो फिर लड़ाई झगड़ा कैसा। खूबसूरत सा दीपक बनाइए अपने भाई के लिए और तुरंत Raksha Bandhan के इस त्योहार की तैयारी कीजिए। और भाई की नजर भी आज के दिन जरूर उतारिए। आप भाई को अगर केसर का तिलक लगाती हैं तो उसका गुरु अच्छा होता है, आप उसे रोली का तिलक लगाती हैं तो उसका मंगल अच्छा होता है। और आप भाई को तिलक लगाने के बाद इलायची खिलाते हैं तो उसका बुध ग्रह बहुत अच्छा होता है। अपने हाथ से भाई को मिष्ठान जरूर खिलाएं। कुछ लोगों के मन में यह है कि अगर हम रक्षाबंधन का त्यौहार रात में बना रहे हैं तो क्या हम भूखे रहें सारा दिन? जी नहीं, भूखे रहने की ज़रूरत नहीं है। आप एक नारियल लीजिए और नारियल पे अपने भाई के नाम की rakhi रख दीजिए। तीस को ना बनाकर आप उसको इकतीस तारीख को भी अपने भाई को rakhi बांध रही हैं तो सुबह सात बज के पाँच मिनट तक बांध सकती हैं, या अगर उदया तिथि से आप देख रही हैं तो पूरा दिन बांध सकती हैं। लेकिन जब आप rakhi बांधें तो ये बात ध्यान रखें, सर को ज़रूर ढकें। जब आप rakhi बांधें तो आपका मुंह और या भाई का मुंह, दोनों में से किसी एक का मुंह पूर्व दिशा की तरफ ज़रूर हो। rakhi अगर मंदिर में बांधें तो वो और भी अच्छा होगा। खड़े होकर rakhi बांधने की जगह दोनों भाई बहन बैठ के rakhi बांधे तो बहुत अच्छा होगा। rakhi बांधते वक्त अगर हम एक सेल्फी लें तो और भी अच्छा होगा। rakhi बांधने के बाद भाई बड़ा है तो पैर छू के उसके आशीर्वाद जरूर लें, छोटा है तो उसे आशीर्वाद जरूर दें, गले जरूर लगें, एक दूसरे को पानी जरूर पिलाएं, एक दूसरे को मिष्ठान जरूर खिलाएं और एक दूसरे के साथ 10 मिनट 15 मिनट टाइम जरूर लगाएं। एक दूसरे के साथ आज लंच डिनर जरूर करें, एक क्वालिटी टाइम बहनों के साथ जरूर बिताएं। ओए होए, इससे होगा क्या, आपका बुध ग्रह इतना अच्छा हो जाएगा, रुके हुए सारे काम झट से होने लगेंगे और मन को बड़ा सुकून मिलेगा। कर कर देखेगा। एक बार फिर से आप सभी को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं।